तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले इंटरव्यू के बारे में। अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ आने के लिए ना मैंने कुछ लिया है ना आपने कुछ दिया है। So this is this is an open session जिसमें हमारी कोशिश ये होगी कि जहाँ जिसका फ़ायदा हो सके हो जाए। मेरा होता है कुछ सीखूँ मैं आपसे तो मैं सीख जाऊँ, आप लोगों को अगर सीखने का कोई चांस है तो आप लोग सीख जाओ। हम इंटरव्यू को लगभग तेरह पॉइंट्स में कवर करेंगे जो मैंने अभी लिखे हैं। First is your D A F, detailed application form. उसमें आप लोग आ, बाकी चीज़ें तो देखो आ, बड़ी बेसिक सी होती हैं, your educational background, your professional background, आप कहाँ से आते हो। लेकिन आगे चल के क्या होगा, जो आपका डी ए एफ है वही आपके इंटरव्यू में बहुत सारे क्वेश्चंस पैदा करेगा। फॉर एग्जांपल आप अपना डी एफ दे दो मुझे, राइट? तो डी एफ को हम कवर करेंगे। This is all, that's all, इतना ही होता है, राइट? हाँ, तो इसमें आप सबसे पहले तो इसी चीज़ पे आ जाओ कि आपका नाम, राइट? आपका नाम, whatever your name is, उससे थोड़ा सा आप इस चीज़ में कॉन्शियस रहिए कि कोई फेमस पर्सनैलिटी हो, कुछ हो, तो you should be able to cover it. ऐसा ना लगे जैसे किसी का नाम सचिन है तो सचिन नाम के दो तीन ही तो हैं, सचिन तेंदुलकर और दो तीन और लोग हैं, तो उनको आप कवर कर लो अपने हिसाब से, ठीक है? You should know that. Then we come to gender, marital status, ये उतना ज़्यादा नहीं है। Then your mother tongue will come, right? So जहाँ पे आप मदर टंग मेंशन कर रहे हो, you should be well aware of your mother tongue. ये मान लो किसी बोली की आगे लोकल लिपि है, कुछ है, तो you should be able to know about that कि यार मेरी अगर मैं डोगरी है तो डोगरी किस फैमिली से आती है बोलियों की, तो you should know that, right? Dogri के कोई फेमस राइटर्स कौन हुए हैं या डोगरी की फेमस बुक्स कौन सी हुई हैं, you should know that. ये बड़ी बेसिक सी चीज़ है। अगर आप अपनी मदर टंग कश्मीरी रख रहे हो तो आप उसको उस तरह से कवर करो, right? You should know about the literature of your language, very basic. You should know about famous writers of your language, ये बड़ी बेसिक चीज़ है, you should know that, right? हाँ जी,
अगर वो बोलेंगे कि कोई सेंटेंस बोलो, फिर जैसे मैं भद्रवाह से हूँ तो भद्रवाही बट रूरल एरियाज में बोली जाती है, मुझे नहीं आती है, तो उस सिचुएशन में।
हाँ जी, हाँ, नहीं, आप जो भद्रवाही जो आपको आती है ना लैंग्वेज, आप वो बोलना। If it is your mother tongue ना, then you should be able to speak it. हाँ, तो आप उसमें थोड़ा सा चेंज कर लो, जो चीज़ आप बोल पाओ। I will prefer कि मैं जिस जबान को बोल पाऊँ। जैसे हमारे एक टीचर कहते थे कि जो माँ बोली होती है, जो मदर टंग होती है, उसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है? You dream in your mother tongue. आपको जब सपने आते हैं तो वो स्पेनिश में नहीं आएंगे, you will dream in your mother tongue because we grew up on that language, right? Then your address for correspondence doesn't matter, लेकिन परमानेंट जो आपका एड्रेस है, आप कहाँ से हो? आप अगर भद्रवाह से हो, you should know about Bhaderwah, famous people from Bhaderwah, जो आपके भद्रवाह के मेन प्रोड्यूस हैं या आपका कल्चरल रिचनेस जो है आपके एरिया की, you should know about that, right? जहाँ से भी आप आते हो। Then place of birth में भी similarly you should know about the place.
हाँ, फिर आपके पिताजी क्या करते हैं या आपके मदर क्या करते हैं, यू शुड नो दैट बड़े अच्छे से। एंड मेरी ये रिक्वेस्ट है कि you should be aware of what your parents do, not just because they are working and earning for you. आपको इसलिए भी अपनी पेरेंट्स का पता होना चाहिए क्योंकि इसमें वो स्ट्रगल भी रिफ्लेक्ट होते हैं जो आपके पेरेंट्स ने झेले हैं आपको यहाँ तक लाने के लिए। It shows your gratitude towards the efforts of your parents also when you know them well, कि मेरे माता पिता क्या करते हैं मुझे पता है, हम कहाँ से आए हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पिताजी को बहुत बड़ा काम कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए। If he is in job तो आप उस चीज़ को एक्नॉलेज ना करो। जो वो कर रहे हैं उन्होंने अपनी तरफ से तो यार स्ट्रगल करके ही आपको यहाँ तक पहुँचाया है ना, तो you should be able to appreciate that, right? Similarly for your mother, father, both of them you should know. Income you don't worry about that much, जो जितना है वो लिख दो, nobody is going to ask much about that. Then आपकी स्कूलिंग कहाँ हुई है? For example if you are an army kid या आपके पिताजी या माता किसी सर्विस में हैं या थे, तो you might have done your schooling somewhere else, you had your birth somewhere else. तो आप उस चीज़ को अच्छे से कोलेट कर पाना कि मेरा जन्म कहाँ हुआ, उस जगह के बारे में मुझे पता होना चाहिए, मैंने स्कूलिंग कहाँ की, I should be able to know about that. And if you happen to study in a like slightly famous school, तो आपको पता होना चाहिए वहाँ से कौन सी बड़ी पर्सनैलिटीज़ निकली और ये सारी चीज़ें, you should be able to know that. Then we come to the college part. Similarly आपने कॉलेज कहाँ किया, वहाँ से अच्छे लोग कौन निकले और ये सारी चीज़ें आप कवर कर लेना। हायर एजुकेशन उसी में आ जाएगा आगे सारा। एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स मैटर करेंगी उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी जॉब्स में हैं, चाहे प्राइवेट सेक्टर है या गवर्नमेंट सेक्टर है। आप जो भी काम करते हो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, बड़ी बेसिक सी चीज़ें। आप एक चीज़ याद रखना कि जब सिविल सर्विसेज का इंटरव्यू होता है तो टारगेट ये नहीं है कि आपको हर चीज़ पता होनी चाहिए। द टारगेट इज़ कि जो एक कॉमन सेंस की चीज़ें आपको अपनी नौकरी के बारे में, अपनी बैकग्राउंड के बारे में पता होनी चाहिए, वो पता होना चाहिए आपको। It is a test of your common sense, not your general knowledge. आपकी जो जनरल नॉलेज थी या आपकी जो पढ़ाई लिखाई अच्छी की आपने, इसीलिए तो मेंस पास किया है ना, that has been tested through the mains exam. आपका अब टेस्ट है, this is called personality test for a reason. They test your personality, how much common sense do you possess, how how much thinking you can do right at the moment. ये सारी बेसिक सी चीज़ें हैं।
Sir, I have a question.
हाँ
अगर किसी ने प्राइवेट जॉब की है लेकिन उसके पास वर्क एक्सपीरियंस रिटर्न में नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या करना चाहिए?
जी, आपने अपनी जॉब की है?
जैसे जैसे मैंने टीचिंग जॉब की है, मैंने as an assistant professor college में काम किया है दो साल हरियाणा में, लेकिन मेरे पास रिटर्न में वो एक्सपीरियंस नहीं है due to some issues.
हाँ, राइट राइट, No problem, आप अपने फॉर्म में भरो, क्योंकि वहाँ पे सर्टिफिकेट का इशू नहीं है, आपने अपना एक्सपीरियंस बताना है ना।
ठीक है। जी सर जी।
जस्ट इन केस मान लो आपने नहीं भरा किसी कारण से, छूट गया या कुछ भी है, अगर इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि आपने ये दो साल में क्या किया, तो आप उनको बताओ कि sir I worked as an assistant manager for some reason, assistant professor, for some reason they didn't give me my experience certificate, but I work.
जी। ji sir ji. ठीक है।
ठीक है, it is as simple as that. जो आपकी स्ट्रेंथ है वो सामने लानी है। हाँ
Sir, in case someone is self-employed, if in, if someone is self-employed,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, वो भी काम है, आप अपना काम कर रहे हो, हाँ इज्जत से कर रहे हो, अपना काम कर रहे हो, नो प्रॉब्लम, उसको भी आप कवर कर सकते हो अच्छे से।
so we have to mention that.
हाँ जी,
सर जैसे मेरा जनवरी में इंटरव्यू है और मेरा डेट ऑफ बर्थ भी जनवरी का है, तो सर उसके रिगार्डिंग मतलब कुछ अगर आप बता सकें।
हाँ, उसमें ब- जनवरी का महीना है, मतलब मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा, वही कॉमन सेंस वाली बात कि जनवरी में क्या हुआ था टाइप, बस इससे ज़्यादा नहीं, I don't think. हाँ, आ, अगर जैसे एनसीसी बैकग्राउंड है तो एनसीसी के बारे में कब बनी थी एनसीसी, क्या करती है एनसीसी, एनसीसी के नेशनल लाइफ में कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या हैं, you should know that, right.
Sir अगर स्पोर्ट्स में नहीं होगा कुछ नहीं किया होगा ये सर्टिफिकेट्स ही यहाँ देखेंगे या कुछ किया है?
हाँ जी,
अगर नहीं किया होगा तो क्या
अगर स्पोर्ट्स में कुछ नहीं किया तो नहीं किया, जैसे मैंने नहीं किया था, हाँ नो प्रॉब्लम।
ब्लैंक
हमने जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आ, कोई स्पोर्ट्स पर्सन है, अगर उसने इंडिया को रिप्रेजेंट किया है तो वो एक अलग चीज़ है। मैं अगर फुटबॉल खेलता हूँ या बैडमिंटन खेलता हूँ, I that is a hobby for me, मैं उसको हॉबी वाले कॉलम में ले जाऊंगा, मैं उसको अपनी अचीवमेंट्स में नहीं ले जा सकता, because that is a hobby for me. But if somebody has represented India at the international level, that is an achievement for that person. For me it is a hobby. So this is a subtle difference between both.
Sir actually DAF मैंने स्पोर्ट्स का कॉलम अलग रखा है और हॉबीज इंटरेस्ट का कॉलम अलग।
बस आप हॉबीज में रखो उसको। हाँ, अगर स्पोर्ट्स में भी रखते हो तो आप हॉबीज वाले से उठा के उधर रख दो, अचीवमेंट नहीं है तो भी क्या, अगर लेकिन आपने गेम खेली होनी चाहिए। हाँ, ऐसा ना हो कि sir football is my favourite sports, where did you play, sir TV पे देखा, then watching television is your hobby. हाँ
सर मैक्सिमम कितने स्पोर्ट्स मेंशन कर सकते हैं सर? जैसे मैंने पाँच छः स्पोर्ट्स खेले हैं, मेरे पास सर्टिफिकेट्स भी हैं, तो सर मैं मैक्सिमम कितने अ,
राइट, मेरी मेरी गुजारिश रहेगी कि आ, आप उतने मेंशन करो जितने आप मैनेज कर पाओ, जिनके बारे में सवाल। तीन से ज़्यादा किसी भी चीज़ में महारत दिखाने की आई प्रेफर की कोशिश ना की जाए, बिकॉज अगर आपने तीन का बताया तो you should know very well about those three sports. Football का है, जैसे अभी वर्ल्ड कप चल रहा है तो यू शुड नो एवरीथिंग, जो जो हो रही है, कहाँ हो रहा है, कि, कि कौन सी टीम जीती, कौन सी टीम हारी, बड़े बेसिक, कितनी टीम्स पार्टिसिपेट करती हैं, कितने मैचेस होते हैं, मैस्कट का नाम क्या है, फुटबॉल का जो ऑफिशियल गेम बॉल है उसका नाम क्या है, ये बड़ी बेसिक सी चीज़ें हैं। पाँच दस जो फेमस प्लेयर्स हैं वो कहाँ से हैं, किस क्लब के लिए खेलते हैं, these are very basic things that you should know if you are mentioning football. If you are mentioning cricket then you should know about cricket. बहुत ज़्यादा चीज़ों में भी मत जाना, बिकॉज उसमें क्या होता है आप पे एडिड प्रेशर आएगा to gather knowledge. Just mention things जिनके बारे में आप कंफर्टेबली ऑलरेडी नॉलेज पोजेस करते हो। Don't try to put burden on yourself. Whether you have appeared for UPSC examination, अगर किया है तो आप बता सकते हो, उसमें डीएफ में भरो गई एंड बस, मुझे नहीं लगता उससे ज़्यादा वो ये देंगे कि क्यों नहीं हुआ, क्या हुआ। जस्ट इन केस मान लो वो पूछ लेते हैं कि कहाँ तक पहुँचे थे, तो आप जहाँ तक पहुँचे हो वहाँ तक का बता दो कि सर इंटरव्यू दिया था, मेंस तक गया था या कुछ भी है, you keep it limited to that. उसमें एडिशनल कोई उतना प्रेशर नहीं है।
सर इसमें एक कॉलम है whether you have been selected और नॉट, इसमें क्या मेंशन करना है?
हाँ, तो अगर सिलेक्ट हुए तो यस, नहीं हुए तो नहीं।
सर किस चीज़ में सेलेक्ट?
सर थोड़ा इन्हें ओपन टू इंटरप्रिटेशन रखा हुआ है, even we don't know कि what do you mean.
Let me see,
Sir ये यूपीएससी में यहाँ पे आता है, यूपीएससी वाले कॉलम से आता है, ये गलती से ऊपर हो गया है।
if yes, how many times have you appeared in?
सर ये एफ में द लास्ट कॉलम।
जो यूपीएससी वाला था उसमें ये जी पार्ट में ही रखा होता है, यहाँ पे इन्हें एफ पार्ट में डाल दिया है।
हाँ जी,
If yes, how many times, then whether you have been selected or not.
If not, left leave blank.
This is about UPSC.
ये सर ये लास्ट ईयर
अच्छा अच्छा, तो उसमें एन ए कर दो ना,
Yes sir, this is
सर ये
not applicable, हाँ no problem,
इसमें टू थाउजेंड सिक्स में भी सेम चीज़ है।
right. Now we come to the next part, DF we have covered. अब आप ये uh, चीज़ मान के चलो कि आप इंटरव्यू हॉल की तरफ जा रहे हो, अपने घर से निकलना है। अब uh, हम इस चीज़ पे आएंगे, फॉर्म भर के भेज दिया, अब हमें इंटरव्यू के लिए निकलना है, हम घर में सुबह यू, हाँ
Sir, I have a question regarding hobby. I recently, past two months, developed interest in watching vlogs.
हम अभी आएंगे हॉबीज़ पे।
हाँ।
अभी ये जो बारह तेरह चीज़ें कवर करनी है उसमें हॉबीज़ हैं, will be coming to that, right. आप सुबह उठे, you are getting ready for your interview, what are the things that you have to keep in mind? First of all your appearance, आप उस दिन लग कैसे रहे हो? You should look like a gentleman और a lady who is suppose to become an officer of the government, ठीक है। तो आप अपनी अपीयरेंस उसी हिसाब से, जैसे लेडीज़ हैं तो अपनी फॉर्मल कपड़े थोड़े, साड़ी या जो भी सूट जिस तरह से, ऐसा नहीं होना कि शादी वाला सूट हो, it should be very simple thing. उसी तरह लड़के जैसे अपना अगर तैयार हो रहे हैं तो ज़्यादा चमकीली भड़कीली टाई ना हो, tie should be of very simple colours. अभी जैसे ठंडा मौसम आ गया है तो आई विल रिक्वेस्ट कि आप ब्लेजर या कोट कुछ पहनो, सूट पहनो। It will keep you, apart from your appearance, it will keep you comfortable in the interview, because जब आपको ठंड लग रही होगी, आपका कोई पाँच दस परसेंट तो दिमाग ठंड पे भी तो कॉन्सेंट्रेट करेगा। So don't let your mind digress from that. Your belt and your shoes should be of same colour, ये बड़ा बेसिक है। जब आप टाई पहनोगे तो आपकी टाई यहाँ नहीं हो कि बिल्कुल नीचे लटक रही है या पेट पे लटक रही है, आपकी जहाँ तक बेल्ट है लगभग वहाँ तक आपकी टाई की लेंथ प्रॉपर होनी चाहिए। आई रिक्वेस्ट कि आप लोग घड़ी ज़रूर पहन लेना, एक सेंस ऑफ टाइमिंग भी रहती है कि मैं अभी मेरा इंटरव्यू शुरू होने वाला है, when you will be waiting. मैं एक एग्जांपल देता हूँ। मेरा जब इंटरव्यू था तो पहले तो हम सब लोग वहाँ हॉल में बैठे थे, उसके बाद आपको इंटरव्यू रूम के बाहर वेट करना होता है जब तक वो आपसे पिछला बंदा अंदर गया हुआ है। मैं बाहर बैठा था और मेरी हिचकी शुरू होगी। अब होगी तो होगी, ठीक है, ऐसी चीज़ें भी होती हैं ना, you are you are a human body. हिचकी शुरू होगी, अब समझ ना करूँ क्या। वहाँ मैंने किसी को बोला यार पानी पिला दो थोड़ा सा, मैंने पानी पिया, हिचकी विचकी किसी तरह से वो अंदर जाके अपने आप याद भी नहीं कि वो चल रही थी या रुक गई, ठीक है। तो ये चीज़ें भी हो जाएंगी। All the all these things are natural. मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मेरा इंटरव्यू था यूपीएससी का जब, तो वो चेयर ऊंची थी, अब मेरी हाइट ओके तो हम लंबे हैं नहीं, तो वो मैं मेरी एक टांग इस तरह से थी उस दिन इंटरव्यू में, राइट। अब 25 मिनट आपको अपनी एक पैर को ऐसे रखना है, मेरा पैर हो गया कांपना शुरू। And I was actually doing this during the interview. और जो यहाँ पे लेफ्ट में जो मैम बैठी थी इंटरव्यू ले रही थी, she could see that my leg is shivering, ऐसे टांग कांप रही है मेरी, बट वो टांग इंटरव्यू की वजह से नहीं कांप रही है, because chair ऊंची थी, पैर इस तरह टिका हुआ है, कितनी देर वो स्टेबल रहेगा, वो इस तरह से इस तरह से वाइब्रेट करने लग गया, चल रहा है। Still these things don't matter. I got 240 marks in interview, highest that year. मतलब ये छोटी मोटी चीजें, हिचकी आ गई, टांग ऊपर, क्योंकि लेंथ ही इस तरह से है कि वो टांग शिवर कर रही है, अब कर रही है तो कर रही है, वो मेरी टांग के लिए तो नहीं हायर कर रहे ना मुझे, they have to see my common sense. तो ये चीजें अगर आपके साथ हो जाती हैं तो डोंट वरी टू मच। हिचकी आ गई उस दिन, थोड़ा सा कोई टांग कांप रही है, कुछ आ रही है, धीरे धीरे सेटल हो जाओगे अंदर जाके, दिल की धड़कन बड़ी होगी, These things will happen, these are natural things. थोड़ा सा नर्वस होना लाइफ में, it is a very natural thing. जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, पहली बार मैं कोई क्विज कंपटीशन में गया था स्कूल में, तो स्टेज पे चढ़ा के क्विज कंपटीशन था। सवाल भूल जाओ, मेरी टांग ही कांपना नहीं बंद कर रही है, क्योंकि पहली बार स्टेज पे चढ़ा, स्टेज फ्राइट हो गया। अब मुझे चढ़ा दो, मैं नहीं कह टांग कांपती, विद एक्सपीरियंस यू लर्न। तो आप अगर इंटरव्यू में जाओगे, ज़्यादा घबराना नहीं। You are going there as an individual who has lived his or her life through years. ऐसा नहीं है ना कि कल ही पैदा हुए हैं और ज़िंदगी के बारे में कुछ नहीं पता है। सबने अपने अपने स्ट्रगल्स छोटे मोटे किए होते हैं। Be proud of your struggles that you have done in your life. Don't be proud of कि आ, पापा क्या करते हैं, मैं कहाँ से आया, मतलब कितना पैसा है साडे कोल, इन चक्करों में प्राउड नहीं है। But all of you have struggled through something. If you have struggled through something, you should be proud of that. If your parents have struggled through something, you should be proud of that. Your struggles make you strong. उस चीज़ को आप थोड़ा सा अपना प्राइड के साथ भी जाना है ना, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही चलेंगे इंटरव्यू देने, भाई प्री पास किया, मेंस पास किया, अपने दम पे इंटरव्यू देने आए हैं। Be proud of that fact. थोड़ा सा कॉन्फिडेंस से जाना है। अब मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। एग्जांपल क्या है, ये सच्चाई। मेरा जब यूपीएससी इंटरव्यू था, मेरा एक दोस्त है, वो अभी यूपीपीसीएस में है। I called him, मैंने कहा भाई इंटरव्यू है पहला, क्या किया जाए, कि, कि मतलब कैसे करूं तैयारी। कहता भैया बाकी छोड़ो, उत्साह दिखना चाहिए इंटरव्यू में, ठीक है। This was a very simple thing that he said, but I believe this is the most important thing for an interview. आप यार किसी नौकरी के लिए, बड़ी प्रेस्टीजियस नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हो, आपकी पर्सनैलिटी में उत्साह दिखना चाहिए, एंथुसियाज्म वो आपकी पर्सनैलिटी में दिखना चाहिए। ऐसा ना नहीं लगना चाहिए ना कि आप कहीं पे यार शौक पे आए हो, इतने सैड हो। Don't go as a sad person. आप में से कितने लोग, मतलब आपके आसपास के लोग हैं जो मेंस क्लियर करके इंटरव्यू देने जा रहे होंगे? आप अपने मोहल्लों में देखो, अपने गांव में देखो, कितने लोगों ने किया है। It is already an achievement that you are going for the interview. जब आप इंटरव्यू देने जा रहे हो, go with pride that I have achieved it. अब आप इंटरव्यू देने अपना वहां पे अपीयरेंस का हमारा हो गया, you have to go with confidence. Next thing is, जब आप वहां पे बैठ गए, एक बड़ा कॉमन सी चीज़ होती है उस टाइम, क्योंकि ये उतना यूट्यूब वगैरह नहीं था मेरे टाइम पे, धीरे धीरे आगे चीज़ें बढ़ी हैं। मुझे दिमाग में बहुत होता था कि ग्रीट कैसे करना है when you enter the room. तो उसमें ज़्यादातर तो यार याद भी नहीं रहता है कि गुड मॉर्निंग सर बोला था, गुड मॉर्निंग मैम बोला था, क्या था। लेकिन जो चेयर है, जो भी चेयर पर्सन होगा, लेडी या जेंटलमैन, you address him और her, good morning sir, right. थोड़ा सा इस तरह से नमस्ते टाइप सबको मत्था सा टेक देना है, ठीक है। ये बड़ी बेसिक देसी बात है, क्योंकि उस टाइम नहीं याद रहेगा, कई बार भूल ही जाता है बंदा कि इनको भी नमस्ते करनी थी। They are not there to take your namaste, it just shows your आपका कॉन्फिडेंस की गेम है सारी कि आप किसी रूम में गए, आप ऐसे छुपके से बैठ गए या आप बड़ी तसल्ली से अच्छे से गए, but go with a lot of humility, अकड़ से नहीं, ह्यूमिलिटी से कि सर मैं अपना इंटरव्यू देने आई हूँ या आया हूँ, आप लोग मेरा टेस्ट लेंगे, I am here, उसी ह्यूमिलिटी के साथ, and acknowledge whoever is there अच्छे से, ठीक है। Next is what do they expect from you, right. जैसे मैंने पहले बताया कि interview is of your personality, not of your general knowledge. कि आपने अभी जैसे आज से दस एक दिन पहले मिस्टर नारायण मूर्ति जो इन्फोसिस वाले हैं उनका एक इंटरव्यू आया था, इंटरव्यू नहीं, he gave a speech somewhere कि इंडिया में जो आजकल बर्बादी हो रही है उसमें रट्टा लर्निंग जो है उसका बहुत ज़्यादा योगदान है। And he talked about the tyranny of coaching classes also. तो उस तरह के लोग जब इन सब चीज़ों की रट्टा लर्निंग की बात करते हैं तो उसमें हो क्या रहा है बच्चों के साथ, बच्चे अपना कॉन्फिडेंस और अपनी जो ओरिजिनल पर्सनैलिटी है उसको सामने ही नहीं आने देते। And each one of us has been blessed by God in a particular manner. हम सबके पास अपनी अपनी ब्लेसिंग है, तो उसको थोड़ा याद रखना है। उसी में हमारा ये आएगा कि what do they expect from you, they are expecting common sense from you. कोई भी इंटरव्यू बोर्ड जब बैठता है वो आपसे कॉमन सेंस एक्सपेक्ट कर रहा है कि इस बच्चा जो अंदर आ रहा है, यंग लेडी या young man, whether he possesses the qualities of a good human being, जिसको बात करने की तमीज़ हो। अगर किसी चेयर पे हम बिठा दें तो क्या चेयर पे बैठना आता है, चेयर पे बैठ के तो क्या बात करनी आती है, बात करनी आती है तो किस तरह की बात करनी आती है, जहाँ से आई है आया है उसके बारे में कुछ पता है। अब जैसे एम टी वी रोडीज़ के ऑडिशन बड़े देखता था मैं, ऐसे ही बैठे बैठे, राइट, पुराने ऑडिशंस। उसमें एक बार एक बंदा आया था, वो बड़ा ज़बरदस्त चीज़ थी वो अपने आप में। उससे वो पूछ रहे हैं कि भाई तेरी हॉबी क्या है, कहता सर जिम। कहता अच्छा क्या करते हो लाइफ में, कहता सर जिम। उससे छः सात बार पूछा गया कि तेरी ज़िंदगी में अचीवमेंट क्या है, तो उसने जिम बताया। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे है कि ऐसा ना हो कि आपके सात सवालों का जवाब सेम ही हो। You should be a multifaceted personality कि सर मैंने ये किया है, ये किया है, ये किया है, ये किया है, लेकिन जो भी किया बता रहे हो वो ओरिजिनल होना चाहिए, वो गप नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गप पकड़ी जाती है। और जिस तरह से आप लोगों ने अब मेंस क्लियर किया, इंटरव्यू देने जा रहे हो, तो ऑलरेडी आपके चेहरे पे एक ग्रेविटी दिखने लगती है, because you are somebody who has prepared for the exam and cleared it. तो वो ग्रेविटी आपके चेहरे पे होगी। Don't spoil it by indulging in any गप और झूठ। अगर कुछ नहीं आता, नहीं आता, I am sorry sir, I don't know the answer.
Mode of communication क्या होना चाहिए? मतलब अगर कोई इंग्लिश में ज़्यादा एक्सप्रेसिव है वो ठीक है, अगर कोई नहीं कर पा रहा है इंग्लिश।
बाइलिंगुअल सा no problem, my interview was bilingual. हाँ, क्योंकि आप प्राइमरीली तो इंटरव्यू का जो माध्यम है वो भरते हो फॉर्म में, राइट?
हम्म इसमें नहीं है।
अच्छा, इसमें नहीं है, यूपीएससी में भरा जाता है। तो माइन वाज इंग्लिश, मैंने इंग्लिश ही भरा था, लेकिन बीच में एक दो जगह पे उन्होंने खुद ही एक आधा सवाल हिंदी में पूछ लिया तो हमने भी हिंदी में जवाब दे दिया। ऐसा ना हो कि वो हिंदी में सवाल पूछ रहे हैं और आप आगे से अंग्रेजी में जवाब दे रहे हो, that looks very awkward. इस चीज़ को आप एक कॉन्शियसली दिमाग में रखना कि जब आपसे कोई हिंदी में सवाल पूछ रहा है या उर्दू में सवाल पूछ रहा है तो इफ you know Hindi और Urdu, try to answer that in that language. आपका नाम क्या है? Sir my name is Sandeep. Sir मेरा नाम संदीप है, राइट? जिस जबान में सवाल पूछा जाए उसी जबान में जवाब आपका आना चाहिए। Next is if you don't know the answer, मान लो किसी चीज़ का जवाब नहीं आता है, just say sorry ma'am I don't know, I am not aware of this. I don't know की बजाय थोड़ा सा मतलब डिप्लोमेटिक जवाब बेटर ये होता है कि I am not aware of this, ठीक है। I don't know में थोड़ा सा फिर भी कि यार पता नहीं मुझे, दूसरा बोलोगे सर मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, I am not aware of this. This is a very diplomatic thing to say. इससे वो क्या होता है, आपकी पोलाइटनेस का ही है सारा मसला। uh, फिर बच्चों को जैसे बचपन में बड़ा हमारे टाइम काफ़ी सिखाते थे पार्डन पार्डन कहना, हाँ pardon pardon, don't do pardon pardon. अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई बोलना I am sorry ma'am I could not hear you properly, I am sorry ma'am और sir I could not hear you properly, could you please ask the question again, right? Don't say pardon, you are not talking to somebody at your house ना, don't use the word pardon. मेरी तो ये रिक्वेस्ट होगी, just a very simple word that English people have left us with, I am sorry, right? I am sorry, pardon pardon नहीं, that looks very, uh, कई बार क्या होता है सामने वाले को uh, आपने ऑफेंड नहीं करना है ना यार, आप इंटरव्यू देने जा रहे हो। अब कई बार हम किस्से सुनते थे अपने दोस्तों के ही, इंटरव्यू गए, इंटरव्यू में लड़ने बैठ गए। Don't argue. मान लो आपके से कोई पॉलिटिकल सवाल पूछा जाता है और आपका उस पर बड़े स्ट्रांग विचार हैं उस चीज़ पे, तो ये याद रखना कि वहां आप पॉलिटिकल एजेंडा के लिए नहीं गए हो। You are going to the interview room to clear an exam and join your job. वहां पे जाके अपना पॉलिटिकल एजेंडा पे लड़ाई मत शुरू कर देना। वहां पे अंदर चल रही है जी, उलझ गया कोई किसी के साथ। हमारे टाइम पे हुआ था, एक समबडी we knew, वो अंदर किसी बात पे उलझ ही गया। अब ten years down the line अब वो सोच रहा होगा ना यार उस दिन मैं शांति रख लेता, आज बढ़िया एग्जाम क्लियर हो गया होता, कोई अच्छी जॉब लग गई होती। These things make you pay in the long run, so don't engage in that. Next is आपकी एजुकेशन बैकग्राउंड पे क्वेश्चन, वो मैंने डीएफ के टाइम में बताया था कि आपने जो पढ़ाई की है, फॉर एग्जांपल ज़्यादा ये ट्रिकी होता है जैसे डॉक्टर्स हैं, क्योंकि डॉक्टर डॉक्टर्स का जो प्रोफेशन है बड़ा वो ह्यूमैनिटी को कंट्रीब्यूट करने वाला प्रोफेशन है। तो जब आप कहोगे कि सर मैंने यूपीएससी या पीसीएस पास करके ह्यूमैनिटी के लिए महान कंट्रीब्यूशन अपना देना है, तो आगे से वो पूछ लेंगे कि डॉक्टर बन के भी तो आप अपना महान कंट्रीब्यूशन दे रहे थे, तो वाई दिस? तो इस सवाल का जो जवाब होगा that should be very grounded and should have substance, कि थोड़ा सच्चाई उसमें झलकनी चाहिए कि बंदा जेन्युइन है, राइट। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि फॉर एग्जांपल कोई आपसे पूछता है कि why do you want to join PCS, मान लो आप केएस ऑफिसर बनना चाहते हो, तो हम सबके अपने अपने रीजन होते हैं। जब आप ये मॉक इंटरव्यूज और इन सब चीज़ों में जाते हो या ऑनलाइन देखते हो ना, तो होता क्या है, it ends up destroying your originality, और सब बच्चे सेम जवाब देने लगते हैं। सब बच्चों ने सेम जवाब नहीं देना है। अगर आपका कोई पर्टिकुलर रीजन है तो you should stick to that, not because somebody on YouTube और Instagram और सम मॉक इंटरव्यू टोल्ड कि नहीं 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 ये नहीं, इस तरह से बोलना है। Don't fall for that. आपका केएस बनने का रीजन अलग हो सकता है, आपका केएस बनने का रीजन अलग हो सकता है, एंड मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो रीजन अलग रहना चाहिए। It should not become the same reason. आप सेम आंसर नहीं देने जा रहे हो। तो इस चीज़ का जवाब मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। अपने घर पे बैठो, just spend 15-20 minutes with yourself. ये अपने आप से पूछो कि यार मैं सच में क्यों करना चाहती हूँ ये, मैं कर क्या रहा हूँ, why why am I doing this. तो उसका जो आंसर उस टाइम निकल के आएगा उसको थोड़ा नोट डाउन करो, पर्टिकुलर प्रॉपर उसको थोड़ा सेंटेंस में बनाओ। It should not seem like a blabber कि कुछ भी बोल दिया। You should go well prepared with this, because ये बड़ा एग्जिस्टेंशियल सा भी क्वेश्चन है ना कि भाई आप जा रहे हो कोई जॉब के लिए और आपको पता ही नहीं आप क्यों बन रहे हो। You should not, Punjabi च कहते गुआची गां, you should not be a cow lost in the town. आपको पता होना चाहिए कि मैं ये कर रही हूं तो क्यों कर रहा हूं। Then work related हमने डीएफ में कवर किया था। हॉबीज में फंसते हैं लोग और मैं खुद भी फंसा था, ठीक है। मैंने हॉबीज में लिख दी थी कुकिंग।
राइट। अब कुकिंग हॉबी नहीं थी, मेरी मजबूरी थी, बिकॉज मैं नौकरी कर रहा था, घर से दूर था और उसी टाइम तैयारी कर रहा था, तो अपना खाना बनाना होता था। खाना बनाना, दाल रोटी चिकन बना लेना, वो हॉबी नहीं है। मेरी गलती ये थी कि मैंने उसको हॉबी लिख दिया। अब उन्होंने कुकिंग पे दो तीन टेक्निकल सवाल पूछ लिए, राइट, मुझे नहीं आए, then why should I write it as my hobby. उस दिन मैंने ये लेसन सीखा लाइफ में कि अगर मैं कोई भी मुझसे पूछेगा कि सर कुकिंग मेरी हॉबी है, तो मैं बोलूँगा भाई अच्छे से पहले सोच लेना कि क्या क्या बनाना आता है। जैसे मान लो कोई आपसे पूछ ले कि चीज़ों को, किसी भी चीज़ को फ्राई करने के चार तरीके बताओ, राइट, अगर नहीं आते तो how would we be able to explain, या कोई टेक्निकल टर्म है कुकिंग की। तो कुकिंग भी अगर आप हॉबी लिख रहे हो तो you should know about hobby, proper cooking. उसमें आप किस तरह की कुकिंग करते हो, इंडियन, इटालियन, कॉन्टिनेंटल, वो सारी चीज़ें सोच लेना। कुकिंग बहुत डरावना सब्जेक्ट है, हमें इजी लगता है। मैंने भी दाल रोटी के चक्कर में कुकिंग लिख दी थी, फंस गया था मैं, राइट।
सर अगर एक हॉबी होगी वो प्रिपेयर करके जाए, वो कोई नहीं ना इशू की एक दो होनी चाहिए, एक भी चलेगी।
हाँ जी, एक भी चलेगी, लेकिन अगर एक ही है तो वो बहुत अच्छे से आनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपकी क्या है, हाँ right, so you should know about that.
जैसे painting, acrylic painting,
हाँ हाँ, आपको पेंट्स के बारे में पता हो, दो चार फेमस पेंटर्स वगैरह के बारे में, मोनालिसा किसने बनाई, ये बड़े बेसिक से चीज़ें हैं ना।
acrylic paints, all that.
पेंटिंग है अगर हॉबी, दो चार जो फेमस पेंटर्स हुए या अलग अलग स्कूल ऑफ पेंटिंग्स हैं, जैसे आपसे बसोली पेंटिंग के बारे में कोई पूछ लेगा तो you should know about that. आपकी हॉबी क्या है?
Yoga. Yoga.
हाँ, तो योगा के वही आसन वासन सारे याद होने चाहिए।
Yeah, yeah.
अब जैसे मेरी तरह नहीं होना चाहिए ना कि पूछे कौन सा फेवरेट आसन है, शवासन, ठीक है, वो नहीं होना चाहिए। You should know about that. आपकी क्या है हॉबी?
सर एक तो मोटिवेशन स्पीकर है और mythology, watching movies.
motivation speaker avoid करना, वो हॉबी नहीं है अपने आप में।
Okay, watching movies, watching movies,
हाँ जी, हाँ ये ठीक है, फिल्में देखना हॉबी है।
anchoring, anchoring
हाँ जी, हाँ एंकरिंग हॉबी है, मतलब वो एक्स्ट्रा करिकुलर में आ गया ना।
या एक्स्ट्रा क्यूरिकल एक्टिविटीज है।
हाँ।
Hobby is something that you do for yourself. जो एंकरिंग आप कर रहे हो या मोटिवेशनल स्पीकिंग आप कर रहे हो, that is for others.
Okay, so watching movies and mythology.
हाँ, माइथोलॉजी में थोड़ा देख लेना कि किस तरह की क्या किताबें हैं और ये सब।
नाम ठीक है।
हाँ ठीक है, माइथोलॉजी में अब ये देखना कि रीडिंग, राइटिंग, हाँ तो वो थोड़ा सा क्लियर होना चाहिए कि माइथोलॉजी तो लिख दिया,
हम्म, रीडिंग रीडिंग जैसे महाभारत आ गया, रामायण आ गया।
हाँ ठीक है, तो उस हिसाब से आपकी क्या है नजरुल साहब?
Sir, hobby as hobby is playing cricket, but I have interest uh, recent from last two to three months.
हाँ
Watching vlogs. So how will I write it here?
Vlogs,
Travel vlogs.
हाँ ये डॉक्टर यात्री टाइप, फिर कौन सा?
No sir. Travel vloggers they do
हाँ डॉक्टर यात्री भी तो ट्रैवल व्लॉग ही बनाता है। तो अब देखो व्लॉग आपने बोल दिया, मान लो मैं अगर इंटरव्यू ले रहा होता तो उसमें मैं पूछ लूँगा कि किस तरह के व्लॉग्स,
travel vlogging.
कोई ती, तीन फेवरेट व्लॉग्स बताओ।
Sir Luke Diamond की मैं देखता हूँ, he is from Australia.
राइट, हाँ
बेंसके की देखता हूँ सर, मैं निखिल शर्मा की देखता हूँ सर, डिस्टेंस बिटवीन है।
ठीक है,
सो नेम उनका डिफरेंट है, चैनल्स अलग नाम से है।
राइट,
सो फीमेल है अ, तानिया खंजोवा है।
हाँ।
सो
तो आपको व्लॉग्स में सबसे फेवरेट कौन सी जगह लगी आज तक जहाँ पे वो ट्रैवल करने गया या गई?
सर सर रिसेंटली मैंने अभी वीलॉग देखा, वो गए थे Liberland, it's a place in between Croatia and the border पे।
ठीक है,
तो वो एक अलग छोटा सा नेशन है, कंट्री खुद में ही है। There are they are living just 700 to 900 people there. They are considering Liberland as a country.
ठीक है,
They have a passport but world is not known.
ठीक है, Interesting है, you can do that. आपका ठीक है अप्रोच, तो आप अगर लिख रहे हो तो यू आर वेल प्रिपेयर्ड, मुझे ठीक लग रहा है आपका, ठीक है, तो आप कर लोगे।
Thank you.
आपका Kitchen gardening, तो वही प्लांट्स व्लांट्स के नाम, बीज, ये सारा थोड़ा पता होना चाहिए, ठीक है।
Sir kitchen garden.
आजकल एक नई टर्म आई है, प्लांट पेरेंट्स, डॉग पेरेंट्स जैसे होते हैं वैसे आजकल अब प्लांट पेरेंट्स भी हैं, तो वो थोड़ा सा उस हिसाब से आप देख लेना कि आप किचन गार्डन धनिया पुदीना तक हो, ब्रोकली तक हो, या प्रॉपर प्लांट पेरेंट हो, तो वो थोड़ा सा आप उस हिसाब से देखना। Why do you want to join वाला हो गया। देन एक है कि आप किसी भी चीज़ के बारे में कितना झूठ बोलोगे या गप मारोगे तो उसको अवॉइड करना। मान लो आपके बारे में या आपकी पर्सनैलिटी के बारे में कोई ऐसी चीज़ है जो आपको लग रहा है कि अच्छी है, राइट। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंटरव्यू था मेरा, मैंने उन दिनों एक लाइन रटी हुई थी, moving finger writes having writ it moves on, it was by Rumi I think, right. तो मैंने इंटरव्यू में कोई ऐसा कोई पैसेज आया जहाँ पे वो मेरी लाइफ के बारे में पूछ रहे थे, तो मैंने थोड़ा बताया कि ऐसे ऐसे पढ़ाई की, ये किया, तो वहाँ पे मैंने स्मार्ट अपनी ओवर स्मार्टनेस दिखाते हुए बीच में लाइन धक दी, sir moving finger writes having writ it moves on. अब अब हमने अपनी तरफ से तो इम्प्रेस करने के लिए बोली, उन्होंने आगे से पूछ लिया किसने लिखी है ये।
फंस गए, नहीं पता था। तो कई बार क्या होता है, जो चीज़ हमें लगता है कि मैं स्मार्ट हूं, उस चीज़ को तभी बोला जाए जब मुझे उसकी सही नॉलेज है, अदरवाइज बंदा फंस जाता है। जैसे मैंने बोल दिया एक डायलॉग, वो डायलॉग उल्टा पड़ गया। दूसरी एक चीज़ और मेरे साथ एक इंटरव्यू में हुई थी, that was some other bank PO interview. तो तैयारी मेरी ज़्यादा अच्छी हो गई थी उन दिनों, कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ था, थोड़ा सा ओवर स्मार्टनेस की तरफ कदम बढ़ गए थे। They asked me a question about something, before the interviewer could finish the question मैंने जवाब दे दिया, राइट right? जो एक चीज याद रखना कि क्विज कंपटीशन और इंटरव्यू में फर्क होता है। Please remember there is a difference between quiz competition and interview. I treated one of my interviews as a quiz competition. उन्होंने नाम लिया A B C D something, before the interviewer could finish the question I answered. He literally screamed at me कि ये बदतमीजी है, because I have not finished my question and you are answering. Just because you know the answer, it doesn't give you the right to speak before I finish. Uncivil है ना, अनसिविलाइज्ड बिहेवियर है कि मैं आपसे पूछूं क्रिकेट में सबसे ज्यादा सेंचुरीज किसने बनाई हैं। अभी मैं क्रिकेट में सबसे ज्यादा सेंचुरीज पे ही आया था, आपने बोल दिया Sachin Tendulkar. This is wrong, this is wrong behaviour, because you are speaking before I am finishing. My target was not to check whether you know कि आप सचिन ने कितनी सेंचुरीज बनाई है। मेरा टारगेट ही ये था कि ये बंदा जब लूज बॉल मिलेगी तो उस पर आगे बढ़ के सीधा हिट मारने जाएगा या पहले बॉल की वेट करेगा, राइट। सो उसमें स्टंप हो जाता है बंदा, मैं खुद हुआ स्टंप। तो प्लीज सी कि आपके किसी भी क्वेश्चन का फिनिश होने दो, उसके बाद उसका जवाब दो। देन जीके, उस दिन का अखबार या उसके हफ्ते दस दिन पहले का अखबार इंटरव्यू से पहले वैसे ही रोज पढ़ना है, क्योंकि नई नई पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं या गवर्नमेंट कोई मेजर डिसीजन लेती है, you should know about that. इसमें भी मैं अब एक इंटरव्यू की एग्जांपल दूंगा, क्योंकि मैंने इंटरव्यू ज़्यादा दिए उन दिनों में। बैंक ऑफ बड़ौदा का इंटरव्यू था, उन्होंने मुझसे फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम के बारे में कोई क्वेश्चन पूछा, and there was some decision by the government that morning only, मतलब द प्रीवियस इवनिंग, और उस दिन के न्यूज़पेपर में वो आया हुआ था, और maybe because of some reason मैंने वो न्यूज़पेपर उस दिन नहीं पढ़ा था इंटरव्यू में, इंटरव्यू से पहले। They asked me about that decision and I didn't know. अब उस केस में क्या हुआ, it reflected my ignorance of the subject, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट नहीं थी। तो आप इंटरव्यू से दस पंद्रह दिन पहले लगातार अखबार जो है रोज दो घंटे उस पर लगा लेने हैं, क्या चल रहा है। जैसे जे एंड के की खबरें भी पढ़नी है, क्योंकि आपका पीसीएस का इंटरव्यू है, तो जे एंड के का जो लोकल अखबार है वो भी पढ़ना है, एक नेशनल अखबार भी पढ़ना है। तो you should be well updated about whatever is going on in the society and nation, वो उस चीज़ को थोड़ा देखना है।
Then situational questions कि आप फलानी जगह पे इस तरह के अफसर हो, ऐसी ऐसी सिचुएशन आ गई है, तो इसके जवाब में <clears throat> मेरे हिसाब से आप बेसिक अप्रोच ये होती है, think like a citizen, right? Don't think like an officer, think like a citizen first, कि जो एक्शन आप लोगे उसका जो आम नागरिक है उस पर क्या इंपैक्ट आएगा। आप ऑफिसर के पर्सपेक्टिव से मत सोचना, उसमें बंदा बोल्ड हो जाता है, क्योंकि वो आपको बोलेंगे कि इस तरह का बड़ी गैदरिंग होगी, आप डीएसपी हो, आप क्या करोगे? आप बोलोगे सर मैं गोली चलाने का ऑर्डर दे दूंगा, वो गलत हो जाएगा। फर्स्ट you should see कि वो जो लोग इकट्ठा हुए हैं वो किस कारण से हुए हैं, क्या वो बात करने से उनका मसला सेटल हो जाएगा, क्या उन्होंने रोड ब्लॉक की हुई है, नहीं की हुई है। आप पहले सिटीजन के हिसाब से सोचो कि आप सीधा सॉल्यूशन की तरफ मत भागना। First try to understand the problem. In every situational question your target should be to understand the question first, not the answer. Answer तो आ ही जाएगा ना जब आप उसको देख लोगे अच्छे से कि ऐसी ऐसी सिचुएशन है, इसमें कैसे रिएक्ट करना है। तो फर्स्ट थिंग कि उसका इंपैक्ट नीचे लोगों पे क्या आएगा, फिर ऑफिसर के हिसाब से सोचना। सीधा ऑफिसर के हिसाब से सोचना और बाद में ये देखना कि यार ओहो अच्छा लोगों के साथ ऐसा हो गया, that is the wrong approach. First you see what will be the impact of this thing on the citizen, then you decide as, as an officer. Then, uh, last thing is, uh, whichever interview you go for, stay original. जैसी पर्सनैलिटी ऊपर वाले ने आपको दी है या आपके एक्सपीरियंसेस ने, आपके स्ट्रगल्स ने बनाई है, स्टिक टू that, जैसे आप हो। लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि मान लो थोड़ा सा बात करने में मैं हिचकिचाता हूँ या ज़्यादा बोलता हूँ, तो वो उस चक्कर में भी नहीं जाना, मैं तो ज़्यादा ही बोलता हूँ। उस टाइम फिर अपने आप को थोड़ा सा मेजर करना है इंटरव्यू के लिए। लेकिन जो आपकी पर्सनैलिटी है मोर और less, it should be original. जैसा आप हो, जैसा आपकी लाइफ के एक्सपीरियंसेस ने, स्ट्रगल्स ने आपको बनाया, you approach in that manner, तो आपका बड़े अच्छे से इंटरव्यू हो जाएगा। Take care of everything. My best wishes to all of you.